आज के वीडियो में मैं एक्सप्लेन करूंगी सर hh Munro, जिन्हें हम साकी के नाम से भी जानते हैं, उनकी द्वारा लिखी कहानी टोबरमोरी। टोबरमोरी एक हास्यास्पद कहानी है और ये कहानी है एक बिल्ले की। तो सुनते हैं ये कहानी मेरी यानी गरिमा की आवाज़ में। कहानी की शुरुआत होती है जब ब्लेमलीज नाम के एक कपल है, उनके घर में एक बहुत शानदार पार्टी होती है। उस पार्टी में उनकी कॉलोनी के, उनकी फ्रेंड सर्कल के बहुत सारी फैमिलीज़ और फ्रेंड्स इनवाइटेड थे। उसी में इनवाइटेड थे मिस्टर एपिन। मिस्टर एपिन जो कि बहुत इंटेलिजेंट समझे जाते थे। मिस्टर एपिन ने एक बहुत ही महान काम किया था। उन्होंने सत्रह साल की कड़ी मेहनत के बाद अपने एक बिल्ले को इंसानी ज़ुबान बोलना सिखा दिया था। जब सब उनकी यह बात सुनते हैं तो सब आश्चर्यचकित हो जाते हैं। एक बिल्ला, वो तो सिर्फ चूहे के बारे में ही सोचेगा। तब मिस्टर एपिन कहते हैं कि नहीं, उनका बिल्ला बिल्लाओं से बहुत ऊपर है। वो इतना इंटेलिजेंट है कि वो किसी भी प्रश्न का बहुत ही इंटेलिजेंट आंसर देता है। और ये बात उन्होंने तब जानी जब एक बार उनका बिल्ला अपनी आरामदेह कुर्सी पर बैठा कोई गीत गुनगुना रहा था। इन्होंने जब उससे पूछा कि क्या तुम डिनर करना चाहोगे, तब उस बिल्ले ने बड़ी शान से कहा कि नहीं, अभी वो थोड़ी देर बाद डिनर करना चाहता है। तब उन्होंने पहली बार जाना कि टोबरमोरी इंसानी ज़बान समझने भी लगा है और बोलने भी लगा है। उनकी मेहनत रंग लाई थी। पार्टी में मौजूद सभी लोग अब टोबरमोरी से मिलना चाहते हैं। तब मिस्टर एपिन टोबरमोरी को आवाज़ लगाते हैं और उनका मोटा बिल्ला चलते हुए पार्टी में आता है। मिसेस ब्लेमली, जिनके घर में पार्टी थी, वो टोबरमोरी से पूछती हैं कि क्या वो थोड़ा दूध लेना चाहेगा। टोबरमोरी बोलता है, हाँ, क्यों नहीं। ये सुन के सब आश्चर्यचकित हो जाते हैं। वो बिल्ला सच में इंसानी जबान बोल रहा था। मिसेस बेमली इतना ज़्यादा नर्वस हो जाती हैं कि जब वो टोबरमोरी के लिए दूध ढार रही थी, तब उनसे दूध कारपेट पे छलक जाता है। वो घबरा जाती हैं। तब टोबरमोरी बड़ी शान से कहता है कि मुझे कुछ नहीं लग रहा, ये मेरा कारपेट थोड़ी ना है, कारपेट तो आपका ख़राब हुआ है। मिसेस बेमली बार बार सॉरी सॉरी कह रही थी और टोबरमोरी खड़े शान से हंस रहा था। तब वहाँ पर एक लेडी थी जिनका नाम था मिस रेस्कर। वो टोबरमोरी से एक सवाल पूछती हैं। वो पूछती हैं कि तुम इंटेलिजेंस के बारे में क्या कहना चाहोगे। टोबरमोरी उनसे पूछता है कि आप किसकी इंटेलिजेंस के बारे में जानना चाहेंगी।
तो वो कहती हैं, किसी की भी आ, मेरी ही इंटेलिजेंस के बारे में बता दो। <laughs> टोबरमरी एक मुस्कान हंसता है। हम्म, आपकी इंटेलिजेंस, आपको सब लोग यहाँ निहायती बेवकूफ़ समझते हैं, खास करके मिसेस ब्लेमली। मिसेस ब्लेमली सोचती हैं कि आपसे ज़्यादा मूर्ख औरत इस पूरी सोसाइटी में नहीं है। वो मिस्टर ब्लेमली से कह रही थी कि आपको पार्टी में ना बुलाया जाए, लेकिन फिर उन्हें याद आया कि उनकी वो खटारा गाड़ी जो सिर्फ धक्का देने से ही चलती है, वो आपने कितने अच्छे दामों में खरीदी है, इसलिए आपको इस पार्टी में बुला लिया गया। ये बात सुन के मिस रस्कर बड़े गुस्से में आ जाती हैं। तब वहाँ पे मौजूद एक और सज्जन हैं जिनका नाम है मेजर बारफील्ड। वो समझते हैं कि यहाँ माहौल ख़राब हो रहा है। तब वो जल्दी से टोबरमरी से कहते हैं, अरे छोड़ो ये सब बात, तुम ये बताओ तुम्हारी वो प्यारी बिल्ली जो पीछे अस्तबल में तुमसे मिलने आती है, अरे वही मोटी बिल्ली, उससे तुम्हारा चक्कर कैसा चल रहा है? लेकिन उन्हें यह सवाल टोबरमरी से सबके सामने में नहीं पूछना चाहिए था। उन्होंने अपने सर पे आफत मोल ली थी। टोबरमरी उनके पीछे घूमता है और कहता है, इस तरह की प्राइवेट बात, खास करके लव अफेयर के बारे में, इस तरह से पब्लिकली नहीं पूछनी थी आपको। आप कहें तो मैं थोड़े अफेयर्स जो आपके चल रहे हैं, जो सबसे छुपे हुए हैं, सबके सामने पब्लिक कर दूं। ये सुनते ही मेजर गश खा जाते हैं। वो समझ जाते हैं कि टोबरमरी उनके सारे राज जानता है। दरअसल उस सोसाइटी में हर घर के आगे एक पतली सी रेलिंग थी जो हर घर को कनेक्ट करती थी। टोबरमरी आराम से उस रेलिंग पे चलता था और हर घर के अंदर झांकता था। वो कई लोगों के ऐसे राज जानता था जो अगर सामने आ जाएं तो ना जाने क्या हो जाए। तभी मिस्टर एपिन टोबरमरी की दिशा मोड़ते हैं और उससे कहते हैं कि क्या तुम खाना खाना चाहोगे? हाल हालांकि वो जानते थे कि टोबरमरी के डिनर को अभी दो घंटे बाकी हैं। टोबरमरी उनकी तरफ आश्चर्यचकित वाली नज़रों से देखता है और कहता है, मुझे अपना लिवर ख़राब नहीं करना, क्या मैं इंडाइजेशन से मर जाऊं? सब उसको देखते रह जाते हैं। सब एकमात्र बिल्ले से डर गए थे। सब अपने अपने सीक्रेट्स याद करने लगते हैं और सोचते हैं कहीं टोबरमरी उन सब के सामने उनके सीक्रेट्स ना खोल दे। सबको याद आने लगता है कि वो कमरे में अकेले में क्या करते थे। तब ये बिल्ला रेलिंग से अक्सर चल के जाया करता था। उसने कितनों के सीक्रेट्स जान लिए होंगे। तभी वो पीछे मुड़ता है और मैविस पेलिंगटन नाम की एक औरत को संबोधित करता है। वो उनसे कहता है, आप तो यहाँ सिर्फ खाना खाने आई हैं, क्यों है ना?
आप तो कल गार्डन में बात कर रही थी कि आपको ब्लेमीज़ की पार्टी बिल्कुल भी इंटरेस्टिंग नहीं लगती। वहाँ तो बोरियत के अलावा कुछ नहीं है, सिर्फ अच्छा खाना ही वहाँ मिलता है और आप यहाँ पर खूब जम के खाना खाने आई हैं। ये बात सुन के मैविस पेलिंगटन बिल्कुल शर्मा जाती हैं, क्योंकि वो सच में यहाँ सिर्फ खाना खाने ही आई थीं। सब अपना अपना चेहरा छुपाने लगते हैं कि कहीं टोबरमरी उनकी तरफ देख के उनका कोई राज ना खोल दे। लेकिन तभी उनकी किस्मत से टोबरमरी को वो मोटा बिल्ला दिखाई देता है जो उसकी बिल्ली के पीछे पड़ा था। वो पीले रंग का मोटा बिल्ला स्टेबल की तरफ जा रहा था। टोबरमरी जैसे ही उसे देखता है, वो दरवाजे से बाहर उसका पीछा करता है। यहाँ पार्टी में सब आपस में डिस्कशन करते हैं कि टोबरमरी उनके लिए खतरा बन चुका है, कहीं वो उनकी राज की बातें किसी और को बता ना दे, इसलिए उन सबको मिलके टोबरमरी को मार देना चाहिए। ये बात सुनकर मिस्टर एपिन बड़े दुखी हो जाते हैं। मिस्टर एपिन अपने बिल्ले से बहुत प्यार करते थे, वो उसे मारना नहीं चाहते थे, लेकिन इतने लोगों के खिलाफ वो जा भी नहीं सकते थे। मिस्टर एपिन से कहा जाता है कि बिल्ले के रात के खाने में जहर मिला दिया जाए, साथ ही उसकी जो दोस्त है मोटी बिल्ली जो कि वो अस्तबल में रहती है, उसके खाने में भी जहर मिलाना होगा, क्योंकि कहीं टोबरमरी ने अपनी ये कला अपनी प्यारी बिल्ली को भी ना सिखा दी हो, इसलिए उन दोनों से छुटकारा पाना बहुत ज़रूरी है। भारी मन से मिस्टर एपिन जहर मिलाने के लिए तैयार हो जाते हैं। टोबरमरी के डिनर में एक ऐसी दवाई मिला दी जाती है जिसको खाने से उसकी मृत्यु हो जाएगी। लेकिन बहुत रात तक भी टोबरमरी अपना खाना खाने आता ही नहीं। सब अपने दिल की धड़कनें रोके उसी का इंतज़ार कर रहे होते हैं। पार्टी का मज़ा बिल्कुल किरकिरा हो जाता है। किसी को उसमें कोई मज़ा नहीं आ रहा था, सबको सिर्फ टोबरमरी का ही इंतज़ार था। पार्टी अंततः ख़त्म हो जाती है, सब अपने घर चले जाते हैं। सब बार बार कुक से यही पूछ रहे थे कि टोबरमरी खाना खाने आया या नहीं, और कुक सबको बता रहा था कि टोबरमरी का खाना जस का तस रखा है, वो तो खाना खाने आया ही नहीं है। अंत में पार्टी ख़त्म होती है, सब अपने अपने घर चले जाते हैं। सुबह ये खबर फैल जाती है कि टोबरमरी मर चुका है। वो मोटा पीला बिल्ला जिसका पीछा करते हुए टोबरमरी रात में गया था, उससे उसकी जम के लड़ाई होती है, लेकिन टोबरमरी उस बिल्ले के आगे कमज़ोर था और वो बिल्ला उसे मार देता है। टोबरमरी के पंजे में उस बिल्ले के फर फंसे हुए थे, जिससे यह बात साबित होती थी। मिस्टर एपिन से कहा जाता है कि वह ज़िंदगी में दोबारा कभी भी किसी ऐसे बिल्ले को ट्रेन ना करें जो उनके लिए खतरा बन जाए। अगर वो चाहें तो वो बेशक ऐसे जानवरों को ट्रेन कर सकते हैं जो जंगल में रहते हैं, जैसे घोड़े या हाथी, जिससे उस सोसाइटी को खतरा ना हो, जिसे कभी भी उनका कोई सीक्रेट बाहर ना आ सके।
थोड़े दिनों के बाद अखबार में एक खबर छपती है कि मिस्टर एपिन जो एक एलिफेंट को ट्रेन करने की कोशिश कर रहे थे, वो एलिफेंट उनसे बहुत परेशान हो जाता है और वो उनको कुचल के मार देता है। इस तरह से मिस्टर एपिन का भी अंत हो जाता है और साथ ही ख़त्म हो जाती है उनकी वो कला जो वो पशुओं को, जानवरों को सिखाया करते थे। ये एक कटाक्ष है हमारी सोसाइटी के ख़िलाफ़ कि कैसे हम अपने प्यारे को भी अपनी सुरक्षा के लिए मार सकते हैं। जब पूरा समाज एक हो जाता है और किसी छोटे से जीव को भी खतरा समझने लगता है जब वो उनके राज जान जाता है। साकी ने हमारी सोसाइटी में प्रिवेल्ड इस कुप्रथा को, इस कुरीति को बड़े व्यंग्यात्मक रूप से इस कहानी में समझाया है। कहानी अगर आपको अच्छी लगी हो तो इसे एक लाइक देना ना भूलें। अपनी प्रतिक्रिया कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें और ऐसी ही मज़ेदार कहानियाँ सुनने के लिए सुनते रहें suno kahanii। Thanks for listening. Bye for now.